नमस्कार, आप सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज का यह वीडियो हिमाचल प्रदेश JOA IT के स्टूडेंट्स के लिए है। तो आज के इस वीडियो में हम इंटरनेट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। इंटरनेट को लेकर मैं पहले भी कुछ वीडियोस बना चुका हूं, जहां पर मैंने इंटरनेट की कुछ बेसिक चीज़ें डिस्कस की थी। इंटरनेट डिवाइसेस कुछ आपके साथ मैंने डिस्कस किए थे, O S I layer, O S I model को आपके साथ उसकी लेयर्स को डिस्कस किया था, ठीक है। उसके अलावा मैंने मीडियम्स को आपके साथ डिस्कस किया था, जो भी मीडियम्स यूज़ होते हैं इंटरनेट में। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं पिछले वीडियोस में, और आने वाले वीडियोस में भी इंटरनेट से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा। बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये इंटरनेट। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, dash is dash also called the web contains billions of documents. किस चीज़ को वेब, वेब भी कहा जाता है? तो इसमें जो राइट ऑप्शन है वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है जी। वर्ल्ड वाइड वेब है क्या है ये? आ, ये क्या है? कलेक्शन है बहुत सारे बिलियंस ऑफ डॉक्यूमेंट्स का। तो world wide web billion of documents का एक कलेक्शन है, ठीक है जी, जिसको वेब भी कह दिया जाता है। तो ये क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है। आपका इलाहाबाद बैंक के क्लरिकल एग्जाम में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, world wide web is invented by. World wide web किसने इन्वेंट किया था? ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं पिछले वीडियोस में भी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ ये पूरा डिटेल में। तो ये राइट आंसर है टिम बर्नर्स ली। आपसे कई एग्जाम्स में पूछा जाता है, जीके का क्वेश्चन भी आपके जीके के तौर पर भी ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कई एग्जाम्स में। टिम बर्नर्स ली जो कि सर्न में थे, C E R N CERN European nuclear agency है फ्रांस में। तो वहाँ पर इसका फ्रांस में 1989 में टिम बर्नर्स ली ने जो है इन्वेंशन की थी वर्ल्ड वाइड वेब की। जबकि आपका एडवांस रिसर्च जो प्रोजेक्ट अर्पानेट है वो माना जाता है इंटरनेट की शुरुआत वहाँ से हुई थी और वो यूएसए में हुई थी इससे कई साल पहले 1960s में। तो ये काफ़ी डिफरेंट है इंटरनेट से, जो कि world wide web. World wide web एक सॉफ्टवेयर ओरिएंटेड है, जबकि इंटरनेट में सॉफ्टवेयर हार्डवेयर दोनों चीज़ें आती हैं और वर्ल्ड वाइड वेब एक छोटा सा हिस्सा है इंटरनेट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what do you need to work on W W W. W W W यानी वर्ल्ड वाइड वेब पर काम करने के लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत होती है? ऑप्शन ए है connection to the internet, option B है a web browser, option C C है वेब सर्वर, ऑप्शन डी है ऑल ऑफ these. तो वेब ब्राउज़र क्या होता है? वेब ब्राउज़र एक सॉफ्टवेयर है जो कि आप, आपके बीच में, आप क्लाइंट हैं, आप अपने कंप्यूटर में काम कर रहे हैं, आपके बीच में और दूसरी तरफ सर्वर, सर्वर वेब सर्वर हो सकता है, मेल सर्वर हो सकता है, कोई भी सर्वर हो सकता है, उनके बीच में जो कि एक इंटरफेस है जो कि दोनों को जोड़ता है, एक ऐसा सॉफ्टवेयर है वेब ब्राउज़र, ठीक है जी। तो डब्ल्यू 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 के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी तीनों चीज़ों की, ऑल ऑफ द अबव. आपको इंटरनेट का कनेक्शन भी चाहिए ताकि आप वेब सर्वर तक पहुंच सकें और वहां से आप वेब पेजेस को एक्सेस कर सकें, और ये सारा काम करवाएगा आपका वेब ब्राउज़र, एक इंटरफेस की तरह काम करेगा आपके और वेब सर्वर के बीच में। लेकिन वहाँ तक पहुँचने के लिए, वेब सर्वर तक पहुँचने के लिए आपको इंटरनेट के कनेक्शन की ज़रूरत रहेगी। तो ऑल ऑफ these ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dash which contains billions of documents called web pages is one of the most popular services, most आएगा, one of the most popular services on the internet. ठीक है, तो यहाँ पर आपको फिल इन the blank करना है, ये आपको पता चल जाना चाहिए वैसे ही आंसर। तो यहाँ पर वेब आएगा, राइट आंसर है आपका C, web which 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 contains billions of documents. ठीक है जी, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं कॉल्ड, इन डॉक्यूमेंट्स को क्या कहा जाता है, वेब पेजेस भी कह दिया जाता है। तो वेब क्या है, वेब पेजेस की कलेक्शन है एक, जो वेब बोल दीजिए चाहे वर्ल्ड वाइड वेब बोल दीजिए, एक ही चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a world wide web contains web pages. ठीक है, वर्ल्ड वाइड वेब में क्या रहते हैं, वेब पेजेस रहते हैं। तो ये किस तरह से रहते हैं, इस तरह के क्वेश्चन कंफ्यूजिंग हो सकते हैं क्योंकि इसमें सारी ऑप्शंस आपको लगेंगी ठीक है, लेकिन अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो जो डी है वो मोस्ट अप्रोप्रिएट इसमें ऑप्शन है, क्योंकि डी के अंदर ऊपर वाली तीनों ऑप्शंस आ जाती हैं। हालांकि सारी ऑप्शंस अपने आप में सही हैं, लेकिन डी मोस्ट अप्रोप्रिएट है क्योंकि डी के अंदर पहली तीनों ऑप्शंस जो हैं वो इंक्लूडेड हैं। ठीक है जी, डी में क्या है, residing web pages residing in many computers. ठीक है, जो कि आपका फर्स्ट वाला पार्ट आ गया, residing in many computer link together. तो ये जो वेब पेजेस हैं लिंक टुगेदर, तो ये आपका थर्ड वाला पार्ट आ गया। ठीक है जी, और यूजिंग H T M L, इन पेजेस को डिज़ाइन किया जाता है एच टी एम एल लैंग्वेज में, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज में, तो वो आपका बी वाला ऑप्शन हो गया। तीनों ऑप्शंस आपकी डी वाली ऑप्शन में हैं, तो डी आपका राइट आंसर है, मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है। तो मतलब कि world wide web contains web pages, world wide web में वेब पेजेस होते हैं जो कि किसी एक कंप्यूटर पर रहते हैं, जो कि सर्वर हो सकता है किसी भी टाइप का, ये पेजेस आपस में लिंक्ड रहते हैं और यहाँ पर H T M L language को यूज़ करके इनको बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the web's native protocol. Web का नेटिव प्रोटोकॉल कौन सा है? ठीक है, बहुत सारे प्रोटोकॉल इंटरनेट में यूज़ होते हैं, यहाँ पर वेब का नेटिव प्रोटोकॉल कौन सा होता है वो आपको बताना है। आप कहीं कभी भी आप स-, कोई वेब पेज खोलते हैं, ठीक है जी, कोई वेबसाइट खोलते हैं, तो आप देखेंगे कि वेबसाइट जब आप खोलेंगे तो वहाँ पर सब वो वेबसाइट का नाम शुरू होगा इस तरह से एच टी टी पी या फिर H T T P S लिखा होगा, इस तरह से लिखा होता है। ठीक है, उसके बाद जो है डोमेन नेम शुरू होता है जो कि वेबसाइट का नाम है। तो ये जो है आपका एक प्रोटोकॉल है जो कि वेब का नेटिव प्रोटोकॉल है एच टी टी पी। तो सी इसमें राइट ऑप्शन है, hyper text transfer protocol, hyper text transfer protocol. और अगर इसके आगे एस लगा दिया जाता है तो ये सिक्योर हो जाता है। सिक्योर का मतलब ये है सिर्फ कि चीज़ें आपकी जो हैं, जितनी भी आप चीज़ें एक्सेस कर रहे हो या अपनी कोई रिक्वेस्ट भेज रहे हो, वो सारी चीज़ें एनक्रिप्टेड हो जाती हैं, कोई भी बीच में man in the middle attack करके आपकी चीज़ें देख नहीं पाएगा। ठीक है जी, तो T L S transport layer security आजकल यूज़ होती है, पहले एस एस एल यूज़ किया जाता था, ठीक है जी, सिक्योर सॉकेट लेयर यूज़ किया जाता था, अब उस टी एल एस यूज़ किया जाता है। ये आपका सिक्योर करने के लिए, एनक्रिप्ट करने के लिए डाटा जो भी आप भेज रहे हैं या इंटरनेट पर या फिर इंटरनेट पर आप एक्सेस कर रहे हैं, ताकि कोई भी बीच में ब्रीच ना कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, When displaying a web page the application layer uses dash protocol. ठीक है जी, एप्लीकेशन लेयर ये ओ एस I model की लेयर है। ठीक है, ओ एस I model की सात लेयर्स हैं। ये मैंने अलग से वीडियो बनाया है ओ एस I model पर, वो आप ज़रूर देखिएगा। वहाँ पर मैंने डिटेल में प्रैक्टिकली कैसे कैसे ये लेयर्स काम करती हैं वो डिटेल में बताया है। तो एप्लीकेशन लेयर जो है ये वो वाली लेयर है जहाँ पर एक्चुअल में यूज़र काम करता है, जहाँ पर एप्लीकेशंस इसके नाम से ही क्लियर है, जहाँ पर एप्लीकेशंस काम करती हैं। ठीक है जी, आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का जो काम कर रहे हैं वो सारा आपका एप्लीकेशन लेयर्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि when displaying a web page the application layer uses protocol. ठीक है, जब भी आपका वेब पेज डिस्प्ले हो रहा है तो आपका एप्लीकेशन लेयर कौन सा प्रोटोकॉल यूज़ कर रहा है। तो H T T P hyper text transfer protocol हो गया, F T P file transfer protocol हो गया, सी हो गया आपका सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, तो इसमें आ गया आपका ऑल ऑफ these. ठीक है जी, तो ये सारी ऑप्शंस इसमें होती हैं, कोई भी प्रोटोकॉल यूज़ हो सकता है इनमें से। तो ज़्यादातर टाइम तो आप एच टी टी पी ही देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ टी पी जो है वो ऑब्सोलीट हो चुका है, ये यूज़ नहीं होता है आजकल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the communication protocol that sets the standard used by every computer that accesses web based information. ठीक है जी, तो यहाँ पर आप ध्यान से पढ़िए इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है कि कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल कौन सा है जो कि एक स्टैंडर्ड बनाता है ताकि आप इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकें। तो आप अगर ध्यान से देखेंगे बाकी सारी चीज़ें तो लैंग्वेज ही हैं। ठीक है, यहाँ पर प्रोटोकॉल है एक ही एच टी टी पी, तो एच टी टी पी ही जो है ये प्रोटोकॉल आपका जितने भी आप चीज़ें एक्सेस करेंगे, वेब पेजेस एक्सेस करेंगे, तो आपका H T T P protocol आपका यूज़ होता है। H T T P protocol आप देख सकते हैं वहाँ पर लिखा होता है एड्रेस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the hyper text document on the world wide web are known as. ठीक है जी, तो हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स को क्या कहा जाता है जो कि वर्ल्ड वाइड वेब में होते हैं? तो इसमें उनको कहा जाता है वेब पेजेस। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड आपका ये क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, web pages are known as. Web pages को और क्या किस नाम से जाना जाता है? Website, hyper text documents, web content, all of these. ठीक है जी, तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको यहाँ पर बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है इस तरह के, ये तो बिल्कुल सीधे सीधे क्वेश्चंस हैं। तो इसमें जो राइट आंसर है वो है हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट। ठीक है, हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट भी इनको कहा जाता है जो भी आपके वेब पेजेस हैं, क्योंकि ये जो है आपका H T M L language में, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज में ये पेजेस लिखे जाते हैं, इसलिए इनको हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स भी कह दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a commonly used graphic format for web is. ठीक है, ग्राफिक फॉर्मेट कौन सा है वेब के लिए? वो है जिफ, ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्सनल लॉग्स और जर्नल Journal entries posted on the web are known as. जो भी चीज़ें आप पर्सनल लॉग, जो भी पर्सनल लॉग या जर्नल एंट्रीज मतलब कि जो भी आप चीज़ें लिखते हैं इंटरनेट पर उनको क्या कहा जाता है? तो बड़ा सिंपल सा आंसर है, ब्लॉग्स कहा जाता है। ऑप्शन सी इसमें सही आंसर है। ठीक है, आप आप कुछ भी अपनी रुचि के अनुसार कुछ भी चीज़ें अपनी पर्सनल लिखते हैं या कोई जर्नल एंट्री लिखते हैं तो उनको लॉग्स कह दिया जाता है, ब्लॉग्स कह दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a website is a collection of, website is a collection of, ये आपका 2018 के जेओए एग्जाम में भी पूछा गया था क्वेश्चन, तो यहाँ पर आईबीपीएस में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो website is a collection of web pages, D इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a web consist of one or more web pages located on a server. ठीक है जी, a web consisted of one or more web pages, एक या एक से ज़्यादा वेब पेजेस हैं और वो वेब सर्वर पर कहीं पर है, किसी न किसी कंप्यूटर पर, तो वो क्या क्या कह सकते हैं आप उसको? आप उसको कह सकते हैं साइट। ऑप्शन बी इसमें सही है, साइट या वेबसाइट। ठीक है, इस तरह से भी कई बार चीज़ें लिखी होती हैं तो कंफ्यूज ना हो, वेबसाइट लिखा हो तब भी सही आंसर होगा, साइट लिखा होगा तब भी वो सही आंसर होगा। तो ये क्वेश्चन भी आपको पूछा गया है, साइट क्या है आपका या वेबसाइट क्या है, collection of web pages. Next question है, a website address is a unique name that identifies specific dash on the web. ठीक है, वेबसाइट एड्रेस है क्या चीज़ है, बस सिंपली ये पूछा है, तो इसमें राइट आंसर है option D link. Website address क्या है, एक यूनिक लिंक होता है, यूनिक होता है, वो लिंक दो और किसी वेबसाइट का नहीं होगा। ठीक है, एक वेबसाइट का एक ही एड्रेस होगा, हालाँकि उसको मैप किया जाता है आईपी एड्रेस के साथ भी, आईपी एड्रेसेस के साथ भी इनको मैप करके रखा जाता है आपकी वेबसाइट्स को। आप की मेमोरी के लिए, आपकी यादाश्त के लिए वो जो आप देखते हैं डोमेन नेम, वो आपका अल्फ़ाबेट्स में रहता है, कैरेक्टर्स में रहता है, तो एक याद करने लायक नाम होता है वो डब्ल्यू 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 समथिंग। लेकिन कंप्यूटर जो है वो तो आईपी एड्रेस ही समझता है, तो वो आईपी एड्रेस के साथ मैप की होती हैं आपकी वेबसाइट्स। कंप्यूटर जब भी आप एक्सेस करते हैं तो आपका जो वेबसाइट का नेम है, डोमेन नेम, वो ट्रांसलेट कर दिया जाता है आईपी एड्रेस में, और फिर जो है कंप्यूटर की रिक्वेस्ट जाती है उस कंप्यूटर तक जहाँ पर वो एक्चुअल में वेब पेज पड़ा है, वेबसाइट पड़ी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, websites main page is called as, website के मेन पेज को क्या कहते हैं? इसको होम पेज कहा जाता है। ऑप्शन ए सही है। बड़ा सिंपल क्वेश्चन है आपका, जेओए के एग्जाम्स में पहले भी इस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, most websites have a main page the dash which acts as a doorway to the rest of the website. तो ये ऊपर वाला क्वेश्चन ही आपका रिपीट हो गया है, ये जो है होम पेज, होम पेज आना चाहिए यहाँ fill in the blank. SBI के क्लर्क के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये होम पेज होता है जो कि बाकी के लिए, बाकी सारी वेबसाइट के लिए एक दरवाजे का काम करता है। तो होम पेज पर सारी चीज़ें लिखी होती हैं, सारा मेन्यू आपको वहाँ पर मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, The first political party of India which created its own website on internet is, ठीक है जी, तो पहली कौन सी पार्टी थी जिन्होंने अपनी अपनी खुद की वेबसाइट बनाई, तो ये थी भारतीय जनता पार्टी, ऑप्शन ए इसमें सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is collection of related web pages and dash is the first page that we see on the opening of the website. तो ये वाला पार्ट तो आपका रिपीट हो गया, दूसरी तीसरी बार आ गया ये क्वेश्चन, तो ये आएगा आपका होम पेज। होम पेज देख लीजिए, यहाँ पर दो जगह पर लिखा है, ठीक है जी, और जो फर्स्ट वाला है वो आपका वेबसाइट हो गया, तो इसमें बी राइट आंसर है। Website is the collection of related web pages and home page is the first page that we see on opening a website. ठीक है जी, तो ये तो सिंपली आपको पढ़कर ही समझ जाना चाहिए आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, moving from one website to another is called. ठीक है जी, एक वेबसाइट से दूसरी वेबसाइट पर जाने को क्या कहते हैं, तो इसमें जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी सर्फिंग। ये जो क्वेश्चन है आपका जेओए के एग्ज़ाम में, एचपी पब्लिक सर्विस कमीशन के जेओए के एग्ज़ाम में पूछा गया था 2018 के एग्ज़ाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Microsoft Messenger allow user to, Microsoft का जो मैसेंजर है वो क्या अलाउ करता है यूज़र को। ऑप्शन ए है bypass a browser to surf the web, option B है create a blog, option C है communication by direct live communication, option D है identity identity and eliminate spam. तो इसमें जो सी है वो राइट आंसर है। ये मैसेंजर कोई भी है वो आपको कम्युनिकेशन के काम में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a browser is a browser क्या चीज़ है। मैंने ये वैसे भी आपको पहले ही बता दिया कि ये एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है। तो यहाँ पर जो है आप देख लीजिए, software program to view web pages on the internet, आपका बी जो है वो बिल्कुल राइट आंसर है। अब आप मुझे ये बताइए कि ये ब्राउज़र किस तरह का सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, किस तरह का ये एक सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप ये कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ब्राउज़र किस तरह का सॉफ्टवेयर है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपको पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a web browser. ठीक है जी, निम्नलिखित में पढ़िए कि कौन सी चीज़ जो है वो वेब ब्राउज़र है। Internet Explorer, Mozilla Firefox, Netscape Navigator, तो ऑल ऑफ these है, ये सारे के सारे वेब ब्राउज़र है। एक इसमें इंटरनेट एज 2015 में जो है रिलीज़ हुआ था, इंटरनेट एज विंडो 10 में यूज़ होता है बहुत कॉमनली। तो ये इंटरनेट एज भी जो माइक्रोसॉफ्ट का ही है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is our web browser. ठीक है जी, वेब ब्राउज़र कौन सा है इनमें से, तो ये तो आपके सारे जो हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं, बाकी सारे ये फायरफॉक्स ही आपका जो है वो एक वेब ब्राउज़र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ वेब ब्राउज़र का आप एक और चीज़ मैं बताऊँ, ध्यान रखिएगा कि जो गूगल है, ठीक है जी, गूगल के साथ अगर क्रोम लिखा है तब तो आपका वेब ब्राउज़र है, लेकिन अकेला गूगल लिखा होगा तो वो एक आपका सर्च इंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, choose the web browser among the following. ठीक है जी, निम्नलिखित में से वेब ब्राउज़र कौन सा है वो आपको बताना है। देखिए बाकी तो आपके मैसेंजर हैं, ठीक है जी, यहाँ पर राइट ऑप्शन है D Netscape Navigator. Netscape Navigator जो है वो आपका एक वेब ब्राउज़र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which program is developed by Microsoft and embedded with Windows operating system and use to view web documents. कुछ नहीं है, यहाँ पर यही पूछा है कि माइक्रोसॉफ्ट का एक कौन सा वेब ब्राउज़र है, तो इसमें राइट ऑप्शन है option C Internet Explorer. Next question है, to reload a web page press the dash button. ठीक है जी, अगर आप रीलोड करना चाहते हैं अपने वेब पेज को तो आप कौन सा बटन प्रेस करेंगे? आपकी वेबसाइट पर ही एक लेफ़्ट साइड को बटन बना रहता है इस तरह से, ठीक है जी, तो वहाँ पर आप इसको रिफ़्रेश बटन कहते हैं, इसको आप प्रेस करेंगे, क्लिक करेंगे तो आपका रिफ़्रेश हो जाएगा, या आप एफ फाइव की अगर दबाएंगे तो भी आपका पेज रिफ़्रेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the dash enables you to simultaneously keep multiple web pages open in one browser window. तो इसमें जो राइट आंसर है वो है टैब रो, ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the dash shows all the websites and pages that you have visited over a period of time. ठीक है, over a period of time जितनी भी चीज़ें आपने देखी होती हैं अपना ब्राउज़र में खोल के, तो वो कहाँ रहते हैं, वो आपकी हिस्ट्री में रहते हैं। तो हिस्ट्री को आप किस शॉर्टकट की से खोल के देख सकते हो, ये आप कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if you are going to a site you use often instead of having to type the address every time you should, क्या करोगे आप अगर फ्रीक्वेंटली किसी वेबसाइट को खोलते हो तो आप क्या करते हो, तो आप उसको बुक मार्क कर सकते हो, आपको बार बार एड्रेस टाइप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर है, book bookmark bookmark it. Next question है, you can use the dash bar to type a U R L and display a web page और type a keyword to display a list of related web pages. ठीक है जी, you can use the dash bar, कौन सी बार, ठीक है जी, मेन्यू बार नहीं होगा, टाइटल बार भी नहीं होगा आपका, वेब भी नहीं होगा, अब सर्च या एड्रेस बार है आपका, इन दोनों में से आप बताइए कि कौन सा इसमें राइट आंसर। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर है option E address bar. Next question है, specialist program that assist user in locating information on the web are called. ठीक है जी, वो कौन से स्पेशल स्पेशलिस्ट प्रोग्राम्स हैं जो कि असिस्ट करते हैं यूज़र को लोकेट करने में अपना वेब पेज। तो इसमें जो राइट आंसर है वो है सर्च इंजन। सर्च इंजन जो है बहुत सारी वेबसाइट्स की मैपिंग कर रखते हैं, बहुत सारे मैप उनका डाटा इकट्ठा करके रखते हैं। तो जैसे ही आप टाइप करते हैं कोई कीवर्ड तो आपका वो डिस्प्ले कर देते हैं उससे रिलेटेड जितनी भी वेबसाइट्स हो सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is a search engine. ठीक है जी, सर्च इंजन क्या है, तो ये मैंने आपको बता दिया है।
A program that searches engines, option B है a website that searches anything, option C है a hardware component, option D है machine engine that searches data. तो इसमें बी ऑप्शन जो है वो राइट आंसर है। सर्च इंजन क्या है? एक तरह वेबसाइट है, एक वेबसाइट है दैट सर्चेज एनीथिंग। आप कुछ भी सर्च करते हैं वो सर्च करके आपको बताती है रिजल्ट। अगर मैप की होगी कोई चीज़ उन्होंने वेबसाइट के साथ या किसी और चीज़ के साथ तो वो आपको डिस्प्ले कर दी जाएगी। जबकि ऑप्शन ए है, अगर आप वो ध्यान से पढ़ेंगे वो उसका मतलब बना है कि a program that searches engines, ठीक है, जो कि इंजन्स को सर्च करे, तो वो गलत आंसर है आपका ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है Yahoo, Infoseek, Lycos are examples of, ये किस चीज़ के एग्जाम्पल्स हैं? ये आपके एग्जाम्पल्स हैं सर्च इंजन्स के, ऑप्शन ए। और बिंग है एक, बिंग, ठीक है, विंडो टेन में आपको बिंग दिखेगा, तो बिंग भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट सर्च इंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है a search engine is a example of search. Search किस चीज़ किस चीज़ का एग्जाम्पल है? किस चीज़ is a program to search, a search engine is a program to search, किस चीज़ को सर्च करता है? इसमें डी राइट ऑप्शन है, web pages for information using specific search terms, ठीक है, ये कुछ स्पेसिफिक से आप वर्ड वहाँ पर लिखते हैं जब भी सर्च इंजन में गूगल में, तो वो सर्च करके आपको बताएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which was the first big search engine, पहला बड़ा सर्च इंजन कौन था, इसमें कौन सा था? इसमें राइट ऑप्शन है Lycos, option D. Next question है a dash is the term used when a search engine returns a web page that matches the search criteria. जो भी आपकी सर्च क्राइटेरिया होता है, जो आप कीवर्ड्स डालते हो, उसके रिस्पॉन्स में जब भी सर्च इंजन कोई वेब पेज आपको दिखाता है तो उस चीज़ को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है hit. Hit is the term used, ठीक है, हिट कहा जाता है जब भी सर्च इंजन आपको डिस्प्ले करे कोई वेब पेज आपके सर्च क्राइटेरिया के रिस्पॉन्स में। तो इंटरनेट से रिलेटेड ये कुछ क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे और क्वेश्चंस हैं जो कि इंटरनेट से रिलेटेड आपके साथ डिस्कस किए जा सकते हैं जेओए के पर्सपेक्टिव में। तो आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।